आज हम मरुस्थलों के बारे में बताएंगे। ये सब हम बता रहे हैं एनसीईआरटी पैटर्न है, हिंदी बोर्ड या इंग्लिश बोर्ड हो, उन सभी में हिंदी में पैटर्न हिंदी में लिखा हुआ है, इंग्लिश में अंग्रेजी में लिखा हुआ है। और सभी बोर्डों के बच्चे इसे जान सकते हैं, पढ़ सकते हैं। मैं हिंदी में बता रहा हूँ एनसीईआरटी पैटर्न से। आज बताएंगे मरुस्थल। ये मरुस्थल ऐसे प्रदेश जहाँ वर्षा की तुलना में वाष्पीकरण अधिक होता है और मरुस्थलीय प्रदेश कहलाते हैं। ये हमें जो दिखाई दे रहे हैं ये चित्र द्वारा दर्शाया गया है पीले कलर में, पीले कलर में ये दिखाया है। ये सभी मरुस्थलीय प्रदेश हैं, ये सभी मरुस्थलीय प्रदेश हैं। इन्हें रेगिस्तान के नाम से भी जाना जाना जाता है। ये इन्हें रेगिस्तान भी कहते हैं। ये शुष्क प्रदेश होते हैं। यहाँ यहाँ पृथ्वी पर ऐसे स्थान जो गर्म हो जाते हैं, कुछ ठंडे हो जाते हैं। कुछ मरुस्थल तो ठंडे होते हैं और कुछ गर्म होते हैं। आ, कुछ उष्ण उष्ण कट उष्ण मरुस्थलीय प्रदेश होते हैं, कुछ शीतोष्ण शीतोष्ण या शीत मरुस्थलीय प्रदेश होते हैं। इनका विस्तार फैलाव कहाँ कहाँ है? देखो, एक तो एशिया में, ये ये एशिया है हमारी, ये एशिया में मरुस्थल फैले हुए हैं। ये हमारा अफ्रीका प्रदेश है, अफ्रीका में फैले हुए हैं। ये उत्तरी अमेरिका है, ये दक्षिणी अमेरिका है, ये ऑस्ट्रेलिया है। ये इन महाद्वीपों में फैले हुए हैं। आज बात अब शुरू पहले से बताते हैं सहारा, ये अफ्रीका के रेगिस्तानों के बारे में। यहाँ दो रेगिस्तान हैं, सहारा, कालाहारी। ये दो रेगिस्तान अफ्रीका महाद्वीप में, सहारा और कालाहारी। ये रेगिस्तान दिन में बहुत गर्म हो जाते हैं। दिन में इन रेगिस्तान की ये खासियत होती है, ये पच अट्ठावन, पचपन, अड़सठ, ये पचास सेल्सियस से ऊपर गर्म हो जाते हैं और रात में इतने ठंडे हो जाते हैं, इनका टेम्परेचर जीरो सेल्सियस तक भी हो जाता है। यहाँ रहना बहुत कठिन होता है क्योंकि यहाँ धूल भरी आंधियाँ पूरे दिन चलती रहती हैं, जिससे यहाँ रहने में बहुत कठिनाई होती है। यहाँ सामान्य जनमानस नहीं रहता है, बहुत ही पुराना यहाँ जनजातियाँ इस कालाहारी रेगिस्तान है, यहाँ कुछ जनजातियाँ रहती हैं जिसे बुशमैन के नाम से जाना जाता है। उनका जीवन केवल शिकार पर ही निर्भर रहता है। यहाँ की जो बुशमैन जनजाति है वो केवल केवल शिकार पर ही अपना जीवन निर्भर करती है।
दूसरा रेगिस्तान है हमारा सहारा, विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान है, जो चित्र में भी दिख रहा है। सारे रेगिस्तानों में सबसे बड़ा रेगिस्तान सहारा रेगिस्तान, विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान है। और यहाँ क्या स्थिति होती है कि पूरे दिन धूल बदियाँ धूल भरी आंधी चलती है, तो कभी हवा से टीला इधर और कभी टीला उधर। ये विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान है। ये प्रश्नों में भी पूछा जाता है, विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? सहारा रेगिस्तान है। अब हम बताते हैं एशिया के रेगिस्तान। ये ये वाले जो एशिया में आते हैं, ये इतने सब। तो एशिया में प्रमुख जो हमारे रेगिस्तान हैं वो थार जो भारत में है, थार मरुस्थल भारत के राजस्थान में है। दूसरा है गोबी मरुस्थल जो चीन मंगोलिया के बॉर्डर पे है, और तीसरा है अरेबियन मरुस्थल। तो अब अरेबियंस की बात करते हैं। अरेबियन मरुस्थल में भी कुछ जनजाति रहती हैं, जिसे बद्दू नामक जनजाति कहते हैं। इनका काम होता है, अब इनका जीवन होता है कि अपना पशु चराएं, और जो पशुओं में भेड़, बकरी, ऊँट चरा के अपनी ये जनजाति अपना जीवन यापन करती है। और ये दूर तक यात्रा करते हैं तो ब, इन पानी की बड़ी समस्या रहती है, तो ये ऊँट और बकरी की खाल का बर्तन बनाते हैं, उसमें दूर तक ठंडा पानी बना रहता है। अपनी यात्राएं पशुओं को चराने के लिए करते हैं, उस पानी को भर के ले जाते हैं अपने घरों से। ये थार मरुस्थल, यहाँ भी यही स्थिति है जो अरेबियन में है। थार मरुस्थल के जो प्रदेश है राजस्थान में, यहाँ के लोग अपना जीवन यापन ऊँट, भेड़, बकरी चरा के ही करते हैं। और ऊँट को रेगिस्तान का जहाज कहते हैं, क्योंकि ऊँट के पैर गद्दीदार होते हैं तो उसे दौड़ने में, चलने में आसानी होती है। यहाँ के प्रमुखता में ऊँट पालन करते हैं, अरेबियन और थार मरुस्थल के जो लोग होते हैं ऊँट, भेड़, बकरी पालन करते हैं। यहाँ जो फसल होती है, यहाँ पेड़ पौधे होते हैं तो वो कैसे होते हैं? यहाँ के पेड़ पौधे केवल कटीले, जैसे खजूर, बबूल और तुम्हारे नागफनी, ऐसे पौधे होते हैं। क्यों? पानी की कमी होती है, पानी के अभाव में उनकी पत्तियां कटीली हो जाती हैं। अब बात करते हैं गोबी। गोबी मरुस्थल चीन और मंगोलिया के बॉर्डर पर पाया जाता है। विश्व का सबसे ठंडा मरुस्थल है। ये मरुस्थल विश्व का सबसे ठंडा मरुस्थल है। पूछी जाती है प्रश्नों में कि विश्व का सबसे ठंडा मरुस्थल कौन सा है, तो गोबी मरुस्थल है।
गोबी आटाकामा और होता है, इसमें दिखाया नहीं है यहाँ, गोबी और आटाकामा दो मरुस्थल हैं, गोबी और आटाकामा। ये चीन में दोनों मरुस्थल चीन और मंगोलिया के पास में पाए जाते हैं। अब आते हैं ऑस्ट्रेलिया मरुस्थल के बारे में। ऑस्ट्रेलिया मरुस्थल जो है वो यहाँ कंगारू जीव पाया जाता है। ऑस्ट्रेलिया में कौन जीव पाया जाता है? कंगारू। कंगारू जीव और ऑस्ट्रेलियन मरुस्थल के नाम से जाना जाता है। और अब उत्तरी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका में अमेरिका में दो मरुस्थल हैं, कोलोरेडो और एरिजोना, ये मरुस्थल पाए जाते हैं। दक्षिणी अमेरिका में आटाकामा और पेटागोनिया मरुस्थल पाए जाते हैं। तो ये मरुस्थल के बारे में हमने बताया। ये प्रश्नों में पूछे जाते हैं। कैसे पूछे जाते हैं कि उत्तरी अमेरिका के मरुस्थलों के नाम बताओ, तो कोलोरेडो और एरिजोना नामक मरुस्थल पाए जाते हैं। पूछी जाती है सबसे बड़ा मरुस्थल कौन है, तो सहारा मरुस्थल है। पूछी जाती है प्रश्नों में कि सबसे ठंडा मरुस्थल कौन है, गोबी। और ये भारत का थार मरुस्थल कहाँ स्थित है, तो राजस्थान में। तो इस तरह से प्रश्न इनमें पूछे जाते हैं। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं और ये ये न समझे, ये सभी परीक्षाओं में, प्रतियोगिता परीक्षाओं में, प्रतियोगी परीक्षाओं में और हमारे सिलेबस में भी छः से हाई स्कूल तक के सिलेबस में भी कहीं ना कहीं किसी रूप में हैं, पूछे जाते हैं। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करें। धन्यवाद।